निर्दलीय प्रत्याशी मुकेश मल्होत्रा ने तोड़ा मतों का प्रदेश रिकॉर्ड, सभी दलों को कराया अपनी ताकत का एहसास। खबर कराहल से है, जहां विजयपुर विधानसभा में आदिवासी समाज से निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में विधायक का चुनाव लड़ने वाले मुकेश मल्होत्रा ने चवालीस हजार वोट प्राप्त कर राजनीति के चाणक्य कहे जाने वाले नेताओं को अपने वजूद का एहसास करा दिया है। बीजेपी प्रत्याशी ने भी अपनी करारी हार की वजह से निर्दलीय आदिवासी प्रत्याशी मुकेश मल्होत्रा को माना है। वहीं मुकेश मल्होत्रा ने भी माना कि बहुत कम समय मिला था प्रचार के लिए, इसके बावजूद भी समाज और मिलने वालों ने उन्हें पूरा समर्थन दिया। अगर पहले से चुनाव की तैयारी की होती तो आज विधायक बनकर आप सबके बीच होता। वहीं उन्होंने कहा कि यदि समाज कहेगा तो आगामी होने वाले लोकसभा चुनाव में भी इस दमदारी से लड़ूंगा। मैंने जो भी वादे अपने लोगों से किए हैं उन्हें पूरा करूंगा। गरीबों पर अत्याचार नहीं होने दूंगा। जल जंगल और जमीन की लड़ाई के लिए जेल भी जाना पड़े तो जाऊंगा। संवाददाता अमित श्रीवास्तव की रिपोर्ट।
आज हम चर्चा के लिए मौजूद हैं मुकेश मल्होत्रा जी, जो निर्दलीय प्रत्याशी थे विजयपुर विधानसभा से, जिन्होंने एक तरह से जितने भी प्रतिद्वंद्वी थे उनको ये बता दिया कि उनकी क्या ताकत है इस विधानसभा में। चवालीस हज़ार वोटों जो उन्होंने आज प्राप्त किए हैं विधानसभा में, देखा जाए तो निर्दलीय का रिकॉर्ड उन्होंने प्रदेश लेवल पर तोड़ दिया है। कभी किसी निर्दलीय को इतने वोट प्राप्त नहीं हुए। मुकेश जी, क्या कुछ रणनीति इस बार बनाई थी विधानसभा में, क्या कुछ बताना चाहते हो?
सबसे पहले तो विक्की भैया आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपके चैनल के लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ जो हमारी खबरों के लिए लगातार उच्च स्तर पर आप पहुँचाने का प्रयास करते हैं, उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
मुकेश जी, रणनीति तो अच्छी थी आपकी और जीत जो लोग सोच रहे थे कि कुछ भी मत हासिल नहीं हो पाएगा, जमानत भी जब्त हो जाएंगी, ऐसे लोगों के लिए आपने एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड एक कायम किया। समाज बतौर आप कितने आगे रहे, क्या कुछ कहना चाहते हो? क्या इस दौर आपने देखा कि कितने लोग आपके साथ थे?
देखो, से समय बहुत कम था हमारे पास, मात्र पंद्रह दिन का समय था। इसमें ही हमने हमारे संगठन को मजबूत किया और हमारे समाज के लोगों ने भी साथ दिया और अन्य वर्ग के जो अपने यार दोस्त थे उन लोगों ने भी साथ दिया और हमने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया और जनता ने मेरे को चवालीस हज़ार से अधिक मत देकर एक मजबूत हाथ किए मेरे। और जो समाज का और जो क्षेत्र के विकास के लिए मुद्दे हैं, यहाँ की जो नगर पंचायत है और भी लोगों के जल जंगल ज़मीन है, शिक्षा, रोज़गार, स्वास्थ्य, सबके लिए मैं लड़ता रहूँगा और संघर्ष करता रहूँगा। चाहे सरकार कोई सी भी हो, सरकार से बराबर लड़ूंगा लोगों के हक अधिकार मान सम्मान के लिए और लोगों को न्याय दिलाने का काम करूँगा। पहले भी मैं लोगों के लिए हक अधिकार में जल जंगल ज़मीन को बचाने के लिए जेल भी गया, पुनः भी दोबारा भले ही जेल चला जाऊँ, लेकिन जनता के लिए हमेशा लड़ता रहूँगा।
मुकेश जी बताते हैं कि बीजेपी एक अच्छा परफॉर्म यहाँ कर रही थी, जैसे ही टिकट कटा आदिवासी समाज का बीजेपी से, तो निर्दलीय आप यहाँ से समाज ने खड़े कर दिए। क्या मानते हो कितना बीजेपी को नुकसान पहुंचा दिया या इसमें कांग्रेस को नुकसान हुआ है इससे?
हमारे खड़े होने से दोनों पार्टियों को नुकसान हुआ है होने को तो, लेकिन जो हमारा वोट बैंक है, एकजुट वोट बैंक है, उसमें से कुछ वोट इन लोगों ने लालच देकर, प्रलोभन देकर कुछ खरीद लिया वोटर को लोगों ने, लेकिन फिर भी हमारे साथ में अन्य वर्ग के लोग भी थे और हमारे समाज के लोग भी थे, बहुत लोगों ने समर्थन किया। तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं है और आगे भी हम लोग लड़ते रहेंगे और अच्छा प्रदर्शन करेंगे।
लोगों का कहना था मुकेश जी, हम उस दौर जब इसका सर्वे कर रहे थे तो बता रहे थे कि मुकेश मल्होत्रा जो है केवल कराल में अपना वोट बैंक बचा पाएंगे, बाद बाकी की विजयपुर में और वीरपुर में उनका कुछ नहीं है। पोलिंग जो देखी निकली, जब पोलिंग के रिजल्ट आए तो देखा गया था वीरपुर विजयपुर में भी आपने कम से कम बीस से इक्कीस हज़ार वोटों की कवर की थी। इतना, इतने कम समय में वहाँ पे आपने कैसे अपनी ये योग्यता हासिल की?
मैं गया लोगों के घर घर गया, लोगों से निवेदन किया, मैंने गांव गया गया और अपील की कि भैया मेरे को आप मतदान करिए, सरकार कोई भी बने, मैं अगर विधायक बनता हूं तो आपके काम करूंगा। तो लोगों ने विश्वास किया और मेरे को विजयपुर वीरपुर के क्षेत्र के लोगों ने बहुत मतदान किया, तो मेरे को अठारह उन्नीस हज़ार वोट वहाँ से मिला और कराल के लोगों ने भी विश्वास किया मेरे पर, यहाँ से मेरे को उनतीस हज़ार।
तो आपने जो दस पंद्रह दिन का जो सफ़र तय किया, इसमें और क्या कुछ आपने बताना चाहती हो जो आपके संग ऐसी कोई रोचक तथ्य आए हों?
देखो, वास्तव में मेरे को इस चुनाव में समय बहुत कम मिला, क्योंकि चौदह पंद्रह दिन का समय था, तो उसमें दो तीन दिन तो नामांकन प्रक्रिया में लग गए, चार पाँच दिन उसमें, और चार पाँच तारीख को हमारे पर्चे पंपलेट छपे, तब तक समय मात्र दस दिन बचा। इसमें हमने लोगों के लिए जो हमारा चुनाव चिन्ह था गिलास, उसको समझाया गांव-गांव जाके, और ना कोई हमारा पार्टी का कार्यालय था, जो हमारी निर्दलीय पार्टी थी उसका कोई कार्यालय नहीं था। हमने बिना कार्यालय के ये चुनाव लड़ा और दमखम से चुनाव लड़ा। पूरी जनता ने मेरा साथ दिया, जो बिना पार्टी के, बिना किसी बड़े नेता के समर्थन के यहाँ की जो विजयपुर विधानसभा क्षेत्र की जनता ने और मेरे प्रिय यार दोस्त मिलने वाले मेरे समाज के लोगों ने, अन्य वर्ग के लोग जो मेरे से प्यार करते हैं, उन लोगों ने बहुत मेरे को अच्छा वोट दिया और सहयोग किया। उनका मैं तहे दिल से, दिल की गहराइयों से बार बार स्वागत करता हूं और धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने मेरे को इस कम समय में ही इतने ऊपर पहुंचा दिया। मैं अपने आप को बहुत गौरवान्वित महसूस कर रहा हूं और उन लोगों को बहुत बहुत बार बार धन्यवाद देता हूं और उनके हक अधिकार के लिए हमेशा ही मैं लड़ता रहूँगा।
ये अभी आप जो आप सुन रहे थे ना, ये मुकेश मल्होत्रा जी थे जो निर्दलीय प्रत्याशी थे। इन्होंने अभी फिर से आगाह कर दिया है कि भले ही चुनाव ये ना जीत पाए हों किन्हीं कारणों से, लेकिन ये अपने जो भी समाज के लोग हैं, जो भी यानी गरीब गरीब तबके के लोग हैं, उनके अत्याचार जो उन पर प्रशासन या किसी भी व्यक्ति द्वारा किया जा रहा है, उनके खिलाफ ये अपनी आवाज़ बुलंद करेंगे। ये इनका एक सं।